निकालिए। क्या आप चाहते हैं कि हमारी बेटियों का यहाँ शरेआम रेप हो? कल फरीदाबाद में एक शरेआम बेटी को गोली मार दी गई, हाथरस के अंदर एक शरेआम एक लड़की को वहाँ पे रेप कर दिया। ये छः छः साल की बच्चियों का रेप हम यहाँ कराना चाहेंगे? हम बाहर के लोगों को कदापि यहाँ बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसके लिए जो भी जंग पीडीपी को लड़नी पड़ेगी हम लड़ेंगे।
से हैं, जो हमारे जो इवन महबूबा जी की जो अपनी जो इनको सिक्योरिटी प्रदान करते हैं, उनमें संज्ञान लीजिए कि बाहर से लोग कितने उनके उस सिक्योरिटी में वो हैं। इस तरह के जब बयान देते हैं तो कहीं ना कहीं ये दुख भी आता है कि हमारे सैनिकों के ऊपर भी प्रश्न चिन्ह ये लोग लगाते हैं। तो कहीं ना कहीं जो सैनिक हमारा बॉर्डर पे जो ये नहीं देखता कि मेरे घर का दरवाजे को सुरक्षित कर रहा है या मेरे देश के दरवाजे को सुरक्षित कर रहा है, उसकी उसकी जो आ, वो भावनाएं हैं उनको भी कहीं ना कहीं इन्होंने ठेस पहुंचाने की कोशिश की है। इस इंसेंसिटिव बयान देना कहीं ना कहीं ये दर्शाता है इनकी मानसिकता क्या है, ये किस सोच के हैं। जिस जिस पार्टी का लीडर झंडा उठाने से मना करता है उसके नीचे वाले नेता इस तरह की बात करते हैं, कोई हैरानी की बात नहीं है। इनकी डीएनए में और इनकी इन चीज़ों में रहा है। मुझे पूछना चाहिए महबूबा मुफ्ती से कि उनकी उनके जो पीडीपी के जो उनकी अपनी बेटी है वो बाहर पढ़ने क्या करने गई थी, वो कॉलेजेस में एडमिशन्स क्यों लेती हैं? जम्मू कश्मीर के तमाम बच्चे बाहर जाते हैं, क्या उनके साथ कोई गलत काम होता है? क्या जब उमर अब्दुल्ला साहब अपनी अपनी शादी बाहर के इलाके से करते हैं, क्या वो ये सोच के करते हैं? जब उनकी बहन बाहर के नेताओं के साथ विवाह होता है तो क्या वो सोच के करते हैं? ये पूरे हिंदुस्तान को और ख़ासकर पूरे हिंदुस्तान को एक इस तरह से संज्ञान देना मुझे लगता है बहुत ही शर्मनाक और बहुत ही दुखदपूर्ण चीज़ है कि आप इतनी सेंसिटिव इशू को जो है आप इसको अपनी राजनीति चमकाने के लिए, तिरंगा किस बात का हाथ में आपने लिया, तिरंगा रैली किस कारण लिया आपने? तिरंगा तो डेनोमिनेट करता है ना पूरे हिंदुस्तान को, तो आप तिरंगा लेकर ये क्या दर्शाना चाहते हैं कि आप दिल में तो अलगता की राजनीति करना करना चाहते हैं और आप दिखाना चाहते हैं कि आप भारत के साथ जुड़े हैं। ये इंटीग्रेशन है।
हमेशा से जब मैं शुरुआत करती हूँ मैं यही कहती हूँ कि जम्मू कश्मीर सियासत के लिए जाना जाता है, लेकिन सियासत का स्तर इतना गिर जाएगा कभी सोचा नहीं था। कभी तिरंगे का अपमान किया जाता है पीडीपी के नेता के द्वारा और ये कहा जाता है कि जम्मू कश्मीर में झंडा उठाने वाला कोई नहीं रहेगा जब तक जम्मू कश्मीर का झंडा बहाल नहीं किया जाएगा, मैं तिरंगा नहीं उठाऊंगी। हालांकि कल रैली कर कर कहीं ना कहीं भाजपा को स्पष्ट संदेश दिया कि हम भी राष्ट्रवादी हैं, राष्ट्रवादी का सर्टिफिकेट आप ना ही बांटिए तो अच्छा है। लेकिन सुरिंदर चौधरी जो एक्स एमएलसी हैं, स्पष्ट रूप से अब ये कह रहे हैं कि उनकी भाषा की अगर आप मर्यादा देखें तो मर्यादा ये है कि रेप एक शब्द ही बन गया है हमारे समाज में कि कोई भी आता है, डराता है और निकल जाता है। उनकी तरफ से ये कहा गया है कि हम नहीं चाहते कि बाहर वाले लोग यहाँ पर आएँ, यानी कि जो बाहरी राज्य से लोग हैं वो जम्मू कश्मीर में आएँ। और स्पष्ट रूप से ये भी कहा गया है कि यहाँ पर शरेआम बेटियों का जो रेप हो हम नहीं चाहते, छः छः साल की बच्चियों का रेप हो हम ये नहीं चाहते, बाहर के लोगों को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। अहम सवाल है और ये सवाल जो है अब कहीं ना कहीं भाजपा पर भी उठता है कि क्या राष्ट्र में तमाम नेताओं की जुबान पर वो मर्यादा नहीं है जिसके लिए वो नेतागिरी कर रहे हैं? क्या रेप जो है एकमात्र शब्द बन गया है कि कोई भी आता है, बोलता है, निकल जाता है? क्या ये जम्मू कश्मीर की जनता को डराने के लिए इस तरह के शब्दों का उपयोग किया गया? और एक महिला की जो यहाँ पर इज्जत है, क्यों उसके साथ इस तरह से मजाक किया जा रहा है? क्यों हर बार रेप शब्द का इस्तेमाल किया जा रहा है? क्या बाहर के लोग जो जम्मू कश्मीर में आते हैं वो Rapist होते हैं? ये बहुत बड़ा प्रश्न है क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग भी बाहर जाते हैं। Kya Jammu kashmir की ये छवि जो है सुरेंद्र चौधरी बनाना चाहते हैं? मेरे साथ पूर्व मंत्री प्रिया सेठी जी है इसी पर बात करने के लिए। क्या लगता क्या है कि ये तो स्पष्ट रूप से एक यहाँ पर बरगलाने की कोशिश है कि हम बाहर के लोगों को बर्दाश्त नहीं करेंगे, छः छः साल की बच्चों का रेप हो हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे और शरेआम रेप हो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। रेप शब्द का किस तरह का इस्तेमाल हो?
बहुत ही इनसेंसिटिव सा स्टेटमेंट है। मुझे लगता है जितनी सेंसिटिविटी इस रेप शब्द के साथ जुड़ी हुई है और उसको बार बार उपयोग करना और ख़ासकर एक उस नेता का और ख़ासकर पीडीपी के उन नेताओं का, तमाम नेताओं का, मैं तो ये कहूँगी कि बहुत ही शर्मिंदगी और बहुत ही शर्म वाली बात है। ये तब भूल जाते हैं कि जब इनकी पार्टी के लीडर जो है वो झंडा उठाने से मना कर देती हैं, तिरंगा किस किस चीज़ का लहराते हैं? पूरा तिरंगा जो है भारतवर्ष को डिनोमिनेट करता है। आपके बच्चे जो हैं बाहर जाके पढ़ सकते हैं, आपके बच्चे वहाँ पे इम्तिहान ले सकते हैं। आप जब बीमार होते हो तो आप भागते भागते कभी एम्स दिल्ली में एडमिट होना चाहते हो, कभी आप चंडीगढ़ भागते हो, लेकिन आप आज पूरे हिंदुस्तान को आपने एक संज्ञान दे दिया जिसका मुझे मुझे लगता है कि मैं अपने शब्दों में भी लाऊं तो मुझे शर्म आती है। वो किस तरह से एक सेंसिटिव इशू को इस तरह से अपनी राजनीति को चमकाने के लिए इनसेंसिटिव सा बयान देते हैं। मुझे बहुत शर्म आती है कि हम जम्मू कश्मीर में रहते हुए और संविधान की कसम लेते हैं, हम कॉन्स्टिट्यूशन की कसम लेते हैं बार बार, और उस संविधान की कॉन्स्टिट्यूशन की कसम लेते हैं जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर लागू होता है। और इस तरह से इनसेंसिटिव बयान देना कहीं ना कहीं ये दर्शाता है इनकी मानसिकता क्या है, ये किस सोच के हैं। जिस जिस पार्टी का लीडर झंडा उठाने से मना करता है उसके नीचे वाले नेता इस तरह की बात करते हैं, कोई हैरानी की बात नहीं है। इनकी डीएनए में और इनकी इन चीज़ों में रहा है। मुझे पूछना चाहिए महबूबा मुफ्ती से कि उनकी, उनके जो पीडीपी के जो उनकी अपनी बेटी है वो बाहर पढ़ने क्या करने गई थी, वो कॉलेजेस में एडमिशन्स क्यों लेती हैं? जम्मू कश्मीर के तमाम बच्चे बाहर जाते हैं, क्या उनके साथ कोई गलत काम होता है? क्या जब उमर अब्दुल्ला साहब अपनी अपनी शादी बाहर के इलाके से करते हैं, क्या वो ये सोच के करते हैं? जब उनकी बहन बाहर के नेताओं के साथ विवाह होता है तो क्या वो सोच के करते हैं? ये पूरे हिंदुस्तान को और ख़ासकर पूरे हिंदुस्तान को एक इस तरह से संज्ञान देना मुझे लगता है बहुत ही शर्मनाक और बहुत ही दुखदपूर्ण चीज़ है कि आप इतनी सेंसिटिव इशू को जो है आप इसको अपनी राजनीति चमकाने के लिए, तिरंगा किस बात का हाथ में आपने लिया, तिरंगा रैली किस कारण लिया आपने? तिरंगा तो डेनोमिनेट करता है ना पूरे हिंदुस्तान को, तो आप तिरंगा लेकर ये क्या दर्शाना चाहते हैं कि आप दिल में तो अलगता की राजनीति करना करना चाहते हैं और आप दिखाना चाहते हैं कि आप भारत के साथ जुड़े हैं। ये इंटीग्रेशन है, जो लैंड लॉ आया है ये इंटीग्रेशन है पूरे हिंदुस्तान के अंदर। मुझे बताएं, एक सोरा के अलावा कौन सा मेडिकल कॉलेज आज तक कभी इस सत्तर सालों में हमें मिला है? जब एम्स आया था, सुषमा स्वराज जी ने जब एम्स दिया था, उसके बाद वो मेडिकल कॉलेजों को अगर ख़त्म किया है, कहीं ना कहीं सुपर स्पेशलिटी बनाया, तो इनके पीडीपी के लीडरों ने एनसी और कांग्रेस, जिनका ये दामन थाम के आ, आगे बढ़ना चाहते थे, अपनी राजनीति चमकाना चाहते थे। आज अगर एम्स दूसरा आया है तो वो इसी बदौलत आया कि भारतीय जनता पार्टी उसमें है। आपका कोई कोई आपकी यूनिवर्सिटीज प्राइवेट यहाँ पर नहीं आई। आप किस तरह की बातें कर रहे हैं? जब लैंड लॉ, जब आपका पूरे, जब हिंदुस्तान के लोग अगर यहाँ पर ज़मीन कोई आपको कोशिश नहीं करेगा कि आपकी ज़मीन आपसे छीनेगा, आप उतने ही हकदार हैं, कोई इस तरह का प्रावधान नहीं आया। आप उसी को दे पाएंगे लैंड जिसको आप इच्छा करते हैं, आपकी स्टेट की वैल्यू बढ़ेगी। जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर इतनी स्टेट की वैल्यू आपके यहाँ जम्मू कश्मीर में क्यों नहीं है आज तक? क्योंकि इसीलिए, क्योंकि इंडस्ट्रीज यहाँ पर यहाँ पे आना नहीं चाहते थे, यहाँ पे लगाना नहीं चाहते थे। आज इंडस्ट्रीज के चीज़ें खुली हैं, आज इंडस्ट्रीज लगेंगी, आज बच्चों को रोजगार मिलेगा, आज प्राइवेट यूनिवर्सिटीज आएंगी। आपने हालत देखी है दोनों सेंट्रल यूनिवर्सिटी और क्लस्टर यूनिवर्सिटी के बच्चों की, जो बार बार एडमिशन्स के लिए बोलते हैं। इन्होंने अपने कभी ये चौदह सौ कभी खोलते हैं, कभी उसके बाद पंद्रह सौ खोलते थे। क्यों? क्योंकि इनका स्ट्रेंथ कम है। अगर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज आएंगी, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, आपके बच्चों को एडमिशन्स मिलेंगी, आपके बच्चों को बाहर जाने की कोशिश नहीं होगी, बाहर नहीं भेजना पड़ेगा हम लोगों को। तो इस तरह की बात करनी मुझे लगता है इस लीडरशिप का और खासकर इस पार्टी की लीडरशिप का कहीं ना कहीं ये एक मानसिकता एक डेवलप होती जा रही है पूरे समाज के अंदर।
Jammu kashmir की महिलाओं को डराने की कोशिश है, धमकाने की कोशिश है कि यहाँ पर कोई आए नहीं, नहीं तो कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा।
देखिए, ये इतना सेंसिटिव इशू है कि ये किसी जगह को देखकर नहीं आता। ये जब जब मान जब कोई ऐसा एक देखो हंड्रेड परसेंट लोग सही नहीं होते हैं, लेकिन अगर उसके अंदर से कुछ ऐसे सोशल एलिमेंट्स हैं ब्लैक शीप, तो ये क्या यहाँ जम्मू कश्मीर में नहीं है? कुछ सोशल एलिमेंट्स तो वहाँ पे भी हैं, ब्लैक शीप्स यहाँ पे भी बैठी हैं। तो ये जगह और स्थान और व्यक्ति देखकर नहीं होता ना, समाज की किसी चीज़ को देखकर होता है। ये ऐसा शर्मिंदगा वाली चीज़ है जिसके अंदर हम पूरे समाज को खड़ा होना पड़ेगा।
आप मेरे को एक बात बताइए, जब डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सांसद बनकर जाते हैं, कहाँ जाते हैं? दिल्ली जाते हैं ना? क्या दिल्ली में इस तरह का वो माहौल देखते हैं? क्या दिल्ली में, क्या दिल्ली पर सवाल उठाते हैं? हमारे देश की संसद वही है।
मैं कहती हूँ दिल्ली में सवाल तो दिल्ली तो वो जाते जाते हैं, उसके बाद कितने लोगों को वो बुलाते हैं। अगर आपकी कल्चरल मिनिस्ट्री के अंदर अगर आप डायरेक्टर्स और उसकी आप संज्ञा लें, शबाना आजमी बाहर से उन्होंने बुलाई हुई थी, विनोद विनोद विधु विनोद चोपड़ा बाहर से थे। मतलब इस तरह के लोग जब आप अपनी कमेटियों में बिठाते हैं तो तब आपको तब आपको नहीं नजर आता कि पूरा हिंदुस्तान जो है वो उस तरह का है। आपको जब मतलब है तब आप उन लोगों को बुला के अपने पास बिठा सकते हो। ललित कहाँ है? ललित जो होटल ललित है वो भी तो बाहर की कोई लेडी है ना जिसका जिसका ये होटल है, जिसके साथ इन्होंने पार्टनरशिप के अंदर ये क्या काम किया हुआ है। इस तरह से जब इनकी मर्जी होती है 370 को लागू करने के बाद उसको जो है संज्ञान दे देते हैं, लेकिन जब इनकी मर्जी नहीं होती है, 370 आम व्यक्ति के लिए खुला है। 370 अगर उसकी तलवार हटी है तो ये जो इसका 370 की तलवार लटका के कभी ये प्रोजेक्ट्स को नकार देते थे, अब वो नकारने की बारी नहीं आएगी। हर गवर्नमेंट ऑफिशियल, हर व्यक्ति के लिए एक जैसा रूल है। पहले 370 से क्या था, कुछ चुनिंदा डायनेस्टिक पॉलिटिक्स थी जिसको करना चाहते थे कि अगर हमने ललित को डेवलप करना है हाँ तो हमारी पार्टनरशिप कर दीजिए, अगर हमें किसी और आ, को आ, बड़ा बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लाना है तो इनके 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 लोगों की पार्टनरशिप होती थी बीच में। आज वो चीज़ नहीं है। आज आम व्यक्ति अगर फैक्ट्री लगाना चाहता है उसको पार्टनरशिप करने की जरूरत नहीं है डायनेस्टिक पॉलिटिक्स के लोगों से।
धारा 370 जब हटी थी, आप ही पहली वो महिला थी जो मेरे साथ बात कर रही थी और आपने कहा था कि जो महिला जम्मू कश्मीर से बाहर शादी करती है, अधिकारों का हनन था धारा 370 के तहत, लेकिन अब वो अधिकार भी मिल रहे हैं। एक तरफ से आप अधिकार प्रदान करने की बात कर रही हैं, दूसरी तरफ से ये डराने की बात कर रही हैं, यानी कि जो ग्लोबल समिट आ रहा है जिसका जिक्र जीसी मुर्मू ने किया था, अगर ये इस तरह का संज्ञान लेंगे, अगर इस तरह के टाइटल्स बाहर के लोगों को स्पष्ट रूप से Rapist ही कह देंगे, आपको लगता है जम्मू कश्मीर में कोई आएगा और वो छवि जो है जो काफ़ी सुधर चुकी है कि यहाँ पर निवेश किया जाए, उस छवि पर क्या यहाँ पर दाग लगेगा?
देखिए, इनके कहने से और इनकी बातों करने से दुख मन जो है, मन दुखी होता है। और जब समिट इतना बड़ा आएगा तो बहुत सारे निवेशक आएंगे आपके पास, तो आप क्या संज्ञान देना चाह रहे हैं? पूरे हिंदुस्तान के निवेशक क्या वो चीज़ है, वो संज्ञान देना चाहते हैं इस चीज़ का? ये बहुत ही दुखद घटना है। इनको, इनके अगेंस्ट उनकी पार्टी का स्टैंड होना चाहिए, बट हिम्मत नहीं है इनकी पार्टी के अंदर कि इसके अगेंस्ट स्टैंड लेना चाहिए। ये तो यहाँ की जम्मू की बेटियां इनको बताएंगी कि सत्तर सालों में तुम्हारी पार्टी ने एक बार भी तुम्हारी, इवन तुम्हारी जो प्रेसिडेंट रही है वो खुद एक महिला थी, लेकिन महिला के साथ एट्रोसिटीज जो होती थी वो कभी दूर नहीं कर पाती थी। वो हमारे यहाँ डोमिसाइल, जब हमारे यहाँ स्टेट सब्जेक्ट बनता था तो बेटियों को जो है उसको उसको हक नहीं दिया जाता था। तो आज जिस तरह से हम चाहते हैं ना कि निवेशक आए, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स हो, यहाँ पे लोगों को रोज़गार मिले, और जिस तरह से मुर्मू साहब ने कहा था कि 30 से 40 लोगों का एक बहुत बड़ा एक ग्रुप जो है, जो वाकई में इंडस्ट्रीज़ के साथ और ख़ासकर बी एल ओज या बी पी एल ओ इस तरह की जो सुविधा आएँगी इंडस्ट्रीज़ लगेंगे या आपकी पावर प्रोजेक्ट्स आएँगे या आपकी यूनिवर्सिटीज़ आएँगे, इस तरह के लोगों को जब हम बुलाएँगे तो क्या हम किस तरह की छवि हम दिखाना चाहते हैं उन लोगों को? क्या यहाँ इनके बच्चे जब गुजरात पढ़ने जाते हैं, इनके बच्चे जब महाराष्ट्र पढ़ने जाते हैं, इनके बच्चे जब उधर पढ़ने जाते हैं, या ये व्यापार भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है, इनके व्यापार भी आधे से ज़्यादा जो है हिंदुस्तान से व्यापार चलते हैं। सेवेंटी परसेंट जो आपका निर्यात होता है यहाँ पर, जो आप लेकर आते हो वो सब बाहर से ही आता है। तब आप कोई पाकिस्तान या चाइना नहीं देता आप लोगों को। इसके अंदर बहुत ही दुखदपूर्ण ये घटना है जो इन्होंने बोला है, ये बहुत ही ज़्यादा जो है एक निंदनीय है। इसमें सारे समाज की बेटियां जो है इनके खिलाफ, इन, इन, इनके खिलाफ क्या प्रदर्शन करना हमने, इनका तो नाम लेना भी हम लोगों के लिए गवारा नहीं होगा कि हम नाम लेना भी पसंद नहीं करते हैं कि इस तरह की मानसिकता वाले लोग हम लोगों को क्या दर्शाना चाहते हैं। हमारी बेटियां यहाँ पर सुरक्षित हैं, हम चाहते हैं कि निवेश यहाँ पर आए, निवेशक आए यहाँ पर। लैंड लॉज जो है ये सत्तर साल के जो डायनेस्टिक रूल था उसको ख़त्म करने की कोशिश हुई है और आने वाले समय के अंदर जो है आप देखेंगे कितनी मानसिकता खुलेगी यहाँ पर। बच्चों को जब रोज़गार मिलेगा, जब बच्चे यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ेंगे, जब उनके उनके हाथों में किताबें होंगी, पत्थर नहीं होंगे, उनके हाथों में जो है बंदूकें नहीं होंगी, तो कितना बड़ा एक चेंज जो है।
आखिरी सवाल करूँगी प्रिया जी, काफ़ी समय ले लिया। देश के सैनिकों की जब हम बात करते हैं तो जहन में तिरंगा आता है, वो तिरंगा आता है जिसके लिए वो अपनी जान कुर्बान कर देते हैं। उनका भी परिवार है, उनकी भी बेटियां हैं, उनकी भी बीवी है, उनकी भी बहन है और माँ है। अब देश का सैनिक तो ये सोचता ही नहीं है कि मैं जम्मू कश्मीर में जा रहा हूँ तो वहाँ पर मेरी शहादत होगी, आतंकी कोई हमला होगा और मेरी शहादत होगी। देश ही उसके जहन में रहता है। अगर देश का हर एक सैनिक ये सोचने शुरू हो जाए कि जम्मू कश्मीर में मुझे नहीं जाना है, इस तरह का संज्ञान है, किस तरह के दर्शाना चाहते हैं पीडीपी के नेता?
मैं वही कह रही हूँ कि हमारा जो सैनिक है वो ये नहीं देखता कि मैं गुजरात की धरती पे खड़ा हूँ, मैं महाराष्ट्र की धरती पे खड़ा हूँ, या फिर मैं बॉर्डर पे खड़ा हूँ जिसमें पाकिस्तान को मुझे रोकना और अब जम्मू कश्मीर की धरती पे खड़ा हूँ। तो कहीं ना कहीं इस तरह के नेता, और इनको अपने पूछिए कि इनके बॉडीगार्ड्स कितने हैं, उसके अंदर कितने बाहर से लोग हैं, जो हमारे पुलिस के अंदर लोग भर्ती हैं वो कितने लोग बाहर से हैं, जो हमारे जो इवन महबूबा जी की जो अपनी जो इनको सिक्योरिटी प्रदान करते हैं उनमें संज्ञान लीजिए कि बाहर से लोग कितने उनके उस सिक्योरिटी में वो हैं। इस तरह के जब बयान देते हैं तो कहीं ना कहीं ये दुख भी आता है कि हमारे सैनिकों के ऊपर भी प्रश्न चिन्ह ये लोग लगाते हैं। तो कहीं ना कहीं जो सैनिक हमारा बॉर्डर पे जो ये नहीं देखता कि मेरे घर का दरवाजे को सुरक्षित कर रहा है या मेरे देश के दरवाजे को सुरक्षित कर रहा है, उसकी उसकी जो आ, वो भावनाएं हैं उनको भी कहीं ना कहीं इन्होंने ठेस पहुंचाने की कोशिश की है।
बिल्कुल।
मुझे लगता है कि सख्त से सख्त कदम जो है इसके खिलाफ होना चाहिए। इनको जो है आ, किसी ना किसी एक्ट के द्वारा जो है इसको, इनको अंदर करना चाहिए और खासकर इस तरह से भड़काऊ भाषण देने के लिए और खासकर महिलाओं के खिलाफ इस तरह का बयान देने के लिए इनको हमें, इनको सख्त से सख्त इनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए।
चलिए, साफ तौर पर स्पष्ट रूप से कि घर के दरवाजे को सुरक्षित रखा जाए या देश के दरवाजे, क्योंकि बचपन से ही जब कोई व्यक्ति देशभक्ति की भावना से ओतप्रोत होता है, वो सेना में शामिल होता है और वह यही नहीं देखता कि मैं जम्मू कश्मीर जा रहा हूँ, लद्दाख जा रहा हूँ, महाराष्ट्र जा रहा हूँ या उत्तर प्रदेश में जा रहा हूँ, वो यही देखता है मुझे मेरा अखंड भारत जो है उसको सुरक्षित करना है, उन नज़रों से उसको बचाना है जो समय समय पर भारत को नुकसान पहुँचाने की ओर यहाँ पर आतुर होती हैं। लेकिन कहीं ना कहीं सियासत है जनाब, और सियासत में जिस तरह से देश के तमाम नेताओं की जुबान जो है अब इस तरह की मर्यादा जो है वो खोती जा रही है, बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है कि क्या ये जो है मर्यादा जो है वो उनके अंदर आएगी या फिर वो यही सोचते रहेंगे कुछ भी बयान दिया जाए, किसी के भी खिलाफ दिया जाए और कोई कुछ भी कार्रवाई नहीं करेगा। इसी के साथ वीडियो जर्नलिस्ट पारस के साथ मैं रूहानी आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।